लोकसभा चुनाव और हरियाणा में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले यहां की सरकार में बड़ा फेरबदल देखने को मिला। मनोहर लाल खट्टर और उनकी कैबिनेट के इस्तीफे के बाद nayab singh saini को बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री भी बना दिया गया, जबकि मनोहर लाल खट्टर को लोकसभा चुनावी मैदान में उतारने का ऐलान किया गया। ऐसे में अब जन नायक जनता पार्टी के प्रमुख dushyant chautala के भाई दिग्विजय सिंह चौटाला का बड़ा बयान सामने आया। दिग्विजय चौटाला ने कहा कि nayab singh saini बिना विधायक बने मुख्यमंत्री बन गए। वे केवल मोबाइल रिचार्ज वाले सीएम हैं जिनकी वैलिडिटी केवल छह महीने की है। पाँच साल के सीएम dushyant chautala बनेंगे। दरअसल बुधवार तेरह मार्च को जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ajay singh chautala का जन्मदिन मनाया जा रहा है। इसके लिए पार्टी के सभी नेता और कार्यकर्ता इकट्ठे हुए। इस दौरान जेजेपी राष्ट्रीय महासचिव दिग्विजय सिंह चौटाला ने कहा कि सरकारें संगठन से बनती हैं। संगठन ने dushyant chautala को deputy सीएम तक पहुंचाया था और छह महीने बाद दुष्यंत को सीएम की कुर्सी तक पहुंचाया। इतना ही नहीं, जेजेपी प्रदेश अध्यक्ष सरदार निशान सिंह ने कार्यक्रम में मौजूद सभी लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि आप सभी लोग dushyant chautala की ताकत हैं, जेजेपी को शक्ति देने वाले आप लोग हैं। आप लोग आने वाले समय हरियाणा में इस नए लड़के दुष्यंत को सीएम बनाने का काम करेंगे। हरियाणा के पूर्व राज्य मंत्री अनूप धानक ने भी dushyant chautala को अगला मुख्यमंत्री बताते हुए कहा कि दुष्यंत वह शख्सियत है जो रात दिन चौधरी देवीलाल के कदमों पर चल रहे हैं। साढ़े चार साल हमने गठबंधन में dushyant chautala के नेतृत्व में विकास कार्य किए, लेकिन जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने सलूक किया गठबंधन के मामले पर, वह फैसला सचमुच चौंकाने वाला था। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गठबंधन में कुछ कहीं ना कहीं मनमुटाव को लेकर, सीटों के बंटवारे को लेकर लोकसभा चुनाव में ये जो फैसला लिया गया, ये काफ़ी चर्चाओं का विषय बना, क्योंकि ऐसे में dushyant chautala ने कुछ ऐसी मांग कर दी थी जिससे बीजेपी के नेता काफ़ी आहत हुए और गठबंधन टूट की कगार पर आ गया। लेकिन अब इसको सोची समझी रणनीति कहा जा रहा है, क्योंकि कुछ ही दिनों में यानी कि अगले दो दिनों में ही मनोहर लाल खट्टर का नाम लोकसभा चुनाव के लिए प्रत्याशी की लिस्ट में, यह भी चौंकाने वाला रहा। बने रहें चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।